तो जी, आज हम बनाएँगे आलू चिकन का सालन, वो भी shadiyo wala. तो जिसके लिए हम लेंगे आलू जो हम पहले से तैयार करके रख लेंगे, इसे हमने उबाल के रख लिया था। ये फिफ्टी परसेंट तक हमने इनको उबाल लिया था, बाकी का हम सालन में इसको उबाल पकाएँगे। और इसके बाद ये लेंगे तीन बड़ी प्याज, इसे कट करके हमने पहले से ही रख ली थी, तो आप भी इसको पहले से ही कट करके रख लें। और इसके बाद हम इसे ऑयल में तल लेंगे और इसको लाइट ब्राउन इसका कलर दे देंगे, जैसे कि ये है। और अब हम इसका पतला पेस्ट बना लेंगे मिक्सी में पीस कर। और इसके बाद ले लेंगे दही, और ये दही थोड़ा सा फेंट लेंगे अच्छे से। ये हमने एक कटोरी लिया है और ये हाफ़ के जी चिकन है, इसकी एक दो पीस थोड़े ज़्यादा थे। और उसके बाद ये लेंगे हम टमाटर, ये चार बड़े टमाटर थे, बिल्कुल बारीक चॉप कर लिए थे। इसे पीसेंगे नहीं मिक्सी में, सिर्फ चॉप ही करेंगे, बिल्कुल बारीक कर लेंगे जितना हो सकता है। और इसके बाद चार हरी मिर्च ले ली थी। और अब हम मस्टर्ड ऑयल लेंगे तीन टेबल स्पून भर के, और या आप कोई भी ऑयल ले सकते हैं। और उसके बाद ये मैंने चिकन के पीस इसमें सारे ऐड कर दिए थे और गैस की फ्लेम कर लेंगे हाई। और उसके बाद हम अभी इसे भूनना शुरू कर देंगे। थोड़ा सा इसका कलर चेंज होने के बाद थोड़ा थोड़ी देर इसकी भुनाई करेंगे। और अब हम इसके अंदर डाल देंगे लहसुन अदरक का पेस्ट एक चम्मच भर के। और अब हम वापस इसको भूनना शुरू कर देंगे। कम तकरीबन एक से दो दो से तीन मिनट तो इसे भुना भुना था मैंने इसको बहुत अच्छे से, क्योंकि हम कुकर में नहीं बना रहे हैं, हम इसे बना रहे हैं कढ़ाई में। तो अगर हम इसे भूनेंगे नहीं तो ये इसका टेस्ट बहुत अच्छा सा नहीं आएगा, तो हम इसे बहुत ज़्यादा भूनना है, इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा सा आएगा। फिर उसके बाद हम ये सारे चिकन के पीस निकाल लेंगे। और इसे दो से तीन मिनट हो चुके थे, आराम से भुनते भुनते इसका कलर भी चेंज हो चुका था। तो अब हम वापस से इसी ऑयल के अंदर डाल देंगे खड़ा मसाला, एक चम्मच ज़ीरा था, तेज़पत्ता और बड़ी इलायची, छोटी इलायची, लौंग, काली मिर्च, ये सब था। और उसके बाद ये हमने टमाटर भी इसमें बारीक चॉप किए हुए ऐड कर दिए थे। और अब हम इसे थोड़ा सा मिक्स कर देंगे। और अब हम गैस की फ्लेम ना मीडियम कर लेंगे, हाई नहीं करेंगे, क्योंकि ना हमें टमाटर गलाने हैं। उसके बाद डाल देंगे नमक एक चम्मच, ये आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। उसके बाद डाल देंगे आधा चम्मच हल्दी पाउडर और एक चम्मच लाल मिर्च, ये भी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। और ये धनिया पाउडर है डेढ़ चम्मच और डेढ़ स्पून, तो ये भी आप अपने ये टेस्ट के अकॉर्डिंग नहीं इतना ही डालना है। <laughs> तो जो ना अब उसके बाद वापस इसको भून लेंगे बढ़िया से करके, और इसका ऑयल ऊपर आना चाहिए। इस तरीके से थोड़ा सा इसे मिक्स कर देंगे और वापस से हम इसे कवर कर देंगे। कम से कम एक से दो मिनट इसे कवर कर देंगे ताकि टमाटर अच्छे से गल जाएं। और अब हमें एक से दो मिनट हो चुके थे और ये टमाटर अच्छे से गल चुके थे और इसकी इसकी ग्रेवी ऊपर, मतलब जो ऑयल होता है ना, वो ऊपर आ चुका था। तो थोड़ा सा ना मैंने चम्मच से थोड़ा सा इसे मैश कर दिया था और वापस से हमने इसे जो हमने फ्राई करा था चिकन तल लिया था, वापस से हम इसमें चिकन ऐड कर देंगे।
और इसे चिकन को ना मीडियम आँच पे, मीडियम और हाई फ्लेम पे दोनों पे थोड़ी देर भून लेंगे। और ये ध्यान रखेंगे बहुत ज़ोर से चम्मच नहीं चलाएँगे, नहीं तो ये चिकन टूट जाएगा। और उसके बाद ये हम ले लेंगे दही और उसके अंदर हम दही ऐड कर देंगे। एक कटोरी जो हमने दही फेंट के रख लिया था और वापस से इसको हल्के हल्के मिक्स करना शुरू कर देंगे। और इसे भी कम से कम एक से दो मिनट तक मीडियम आंच पे पकाएँगे। और अब इसे एक से दो मिनट हो चुके थे तो अब हम इसमें डाल देंगे जो हमने ये प्याज का पेस्ट बना के रख लिया था ना, जो तली हुई प्याज थी तो हमने उसे मिक्सी में पीस लिया था, बारीक कर लिया था तो ये हमने प्याज का पेस्ट भी इसमें ऐड कर दिया था। और अब इसे थोड़ा सा और मिक्स कर दिया था अच्छे से। और ये इसकी ग्रेवी अभी से बहुत अच्छी बन गई थी, बहुत बहुत ही ज़्यादा खुशबू भी आ रही थी इसमें से। तो अब हम इसे कर देंगे कवर और कवर करेंगे पाँच से सात मिनट के लिए, बिल्कुल लो फ्लेम पे। और ये पाँच से सात मिनट हो चुके थे बिल्कुल लो फ्लेम पे तो अब हमने इसका कवर हटा दिया था, ढक्कन हटा के देखा तो इसमें सारा ऑयल ऊपर आ चुका था और ये चिकन भी हमारा अच्छे से थोड़ा गल चुका था, थोड़ा सा रह गया था गलना बाकी। तो ये हमने साथ में लास्ट में ये उबले हुए जो आलू रखे थे ना तो ये हमने उबले हुए इसमें आलू ऐड कर दिए थे, ताकि आलू अगर हम पहले डाल देते तो ज़्यादा आलू मैशी हो जाते तो हमें इतने ज़्यादा आलू न तोड़ने नहीं थे मतलब जैसे टूट जाते आलू तो हमने इसे इसे लास्ट में रखा, इसीलिए हमने इसे उबाल लिया था। पानी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल दिया, आपको अगर थोड़ा ज़्यादा पसंद है पतला रखना है तो आप ज़्यादा पानी डाल दें, कम रखना है तो आप थिकनेस देख लें तो कम डाल दें। उसके बाद थोड़ा सा मैंने गरम मसाला पाउडर डाल दिया था और इसे कवर कर दिया था दस मिनट के लिए। और अब दस मिनट हो चुके थे बिल्कुल मीडियम आंच पे तो ये हमारी aalu chiken का salan बनके तैयार हो चुका था। तो ये इस तरीके से था, बहुत ही ज़बरदस्त बन गया था। और उसके बाद हमने इसमें इसके ऊपर थोड़ा सा हरा धनिया ऐड कर दिया था और अब हम गैस बंद कर देंगे और इसे कर लेंगे सर्व। तो ये है इसकी ग्रेवी और आलू भी इतने अच्छे से बन चुके थे, टूटे भी नहीं थे जैसे कि हमने पहले उबाल लिए थे। तो अब हम इसे करते हैं सर्व। तो ये है हमारे aalu chiken का salan और ये कुछ इस तरीके से बन गया था और ये बहुत ही ट्रस्ट में बहुत ही टेस्टी बना था। तो अगर ये आपको मेरी recipe अच्छी लगी तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें।